तो राजविरा को आज में कृष्णा गेट अप में रेडी करने वाली हूँ तो फर्स फेस पर मैंने जस्ट पाउडर अपलाई की हुई है उसके बाद न मैं एक टीका लगा रही हूँ टीका लगाने के लिए मैंने वाइट कलर का कुमकुम और रेड कलर का कुमकुम लिया है रेड कलर का कुमकुम और वाइट कलर का कुमकुम आपको आसानी से मिल जाएगा मार्केट में अब बीच में टीका लगा कर हुआ है उसके बाद मैंने वाइट कलर का कुमकुम है ना उसका बड़ा डॉट दिया है अब वाइट कलर का बड़ा डॉट दिया है ना उसके दोनों साइट्स में और उपर नीचे रेट कलर के छोटे चार डॉट देंगे अब उसके बाद ना eyebrow के उपर मैंने white color का कुम कुम का यूज करके थोड़ा सा अलग डिजाइन बनाया है उससे क्या होता है थोड़ा सा different look आ जाता है अब एक साइड के eyebrow के उपर डिजाइन हुई है वैसा ही same design दुसरी साइड के eyebrow के उपर भी लगाने का है आपका बेबी टीका लगाने के लिए मना करता है तो आप वो सोता है न तब लगा सकते हैं वाइट कुमकुम के कर्वस निकाले हैं न मैंने वो दोनों आइब्रोज के उपर सेम ही लगाने का है अब design निकाल कर हो गई है जो white कुमकुम के मैंने curves दिये है उसके बीच में red कुमकुम के छोटे छोटे dots देना है दोनों eyebrows के उपर ही same dots देना है जो design निकाला है उसके निचे दो white कुमकुम के dots देने है थोड़ा सा बड़ा देने का डॉट और उसके बाद ना रेट कुमकुम के चार डॉट्स देंगे और जो चोटा डॉट दिया है ना उसके चारों तरफ वाइट कुमकुम के डॉट्स लगा करना छोटे-छोटे फ्लॉवर निकालेंगे दोनों साइड में भी सेम प्रोसिजर करना है सेम ही कुमकुम लगाने का है अब ये डिजैन होने के बाद ना मैंने रेट कुमकुम का बड़ा वाला डॉट चीन पर दिया है और उसके साइड में और उपर नीचे वाइट कलर के चार डॉट दिया है उसके बाद ना मैं दुप दूपट्टा लिया है जिसकी हाइट और लेंद जादा है अब वो दूपट्टे से में राजवीरा का कमबर पे नौट कर दूँगी दूपट्टे को बीच में नौट कर देने का है और धान रखना दूपट्टे के वो दो एंस है ना वो सेम ही रहने चाहिए अब उसके जाने का है अब उस दूपट्टे का ना प्लेट्स कर देने का है मैंने यहाँ पर छोटे-छोटे प्लेट्स किये है अब वो प्लेट्स है ना वो पीछे दूपट्टी में हम टक कर देंगे दूपट्टा टक किया है उस जगह पर आप पिनप भी कर सकते है तो दूपट्ट का लुक ऐसा दिखता है पीछे से अब वो आगे दुपट्टे का एंड है ना उसके छोटे-छोटे प्लेट्स कर देने है और वो धूती में टक कर देने है जिदर टक किया है ना उदर पिनप किया तो भी चलता है अब उसके बाद क्या करना है वो प्लेट किया हुआ अनुसर वो टक कर देने का यहां रखना दोती पैर में नहीं आनी चाहिए ऐसा टक कर देने का है अब उसके बाद में ना में राजविरा को उपर न पहनाऊंगी यह भी मेरा दुपट्टा ही है उसकी लेंद और हाइट जादा है मैंने उसको अच्छे तरीके से प्लेट कि ना है और उदर क्रॉस किया है ना उदर मैंने सेप्टी पिन से सिक्यर किया है और उसके बाद ना वो बच्चा हुआ दुपट्टा है ना वो मैंने धोती में टक किया है अब आगे क्या करना है सेम ही आगे भी दुपट्टे के दो एंड से ना उसको क्रॉस कर देने है और उदर पिनप कर देना है सेप्टी पिन से और उसके बाद ना दुपटा दोनों तरप से इसा निकाला है मैंने और पीछे के तरप फिर से मैंने पिनप किया है सेप्टी पिन से बहुत यह आसान तरीका है ध्यान से किया तो बहुत यह आसान तरीका है उसके बाद ना वो कर देने का है 75 से उसकी वज़े से न वो आगे का क्रॉस लुक बहुत ही अच्छा आ जाएगा और हमारी धोती है न वो भी दिखती है इस तरह से उपर ने भी पहन कर हो गया है अब बाद में में जुएलरी डाल रही हूँ राजविरा को तीन चार नेकलेस डालने का है जितने ज्यादा नेकलेस डालोगे न उतना लूक आच्छा आ जाता है अब बाद में में एरिंग्स पहना रही हूँ उसके बाद मेरे पास ब्रासलेट है दो वो मेने आर्म्स पर पहना दिया है मेरे पास न दो रक्षा बंदन के राकी है वो भी मेने हाथ पर नौट कर दी है अब उसके बाद में में हैरिस्टाइल करूंगी ज्यादा कुछ करने का नहीं है सिर्फ वो बाल है न वो आगे नहीं आना चाहिए फोर हेड पर इसलिए हमें ब्लैक पीन्स से सिक्यर कर देना है मैंने दो तिन जगर पर बॉबी पीन्स लगाई है वो आगे के छोटे छोटे बा तो लाइक करिए शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें